CSTA Launchpad के यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। तो जो हमारी सीरीज चल रही थी, Numerical की सीरीज चल रही थी, जिसमें transformer का ऑलरेडी एक टॉपिक हमने कवर कर दिया इसके पहले के क्लास में, यानी कि हम हर क्लास में हर एक फार्मूले पे सिर्फ हम Numerical कराते हैं और हर टाइप का, यानी कि जिनको भी Numerical का डर लगता है या तो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Numerical अहम कड़ी का, यानी अहम कड़ी है आपके सिलेक्शन की। क्यों? तो इसके पहले भी हमने बताया कि मैक्सिमम स्टूडेंट इसको छोड़ देते हैं और हमें वही करना है कि जो छोड़ देते हैं उसको भी हमें पकड़ लेना है ताकि हम बाकी जनों से कुछ अलग रहे और उनके आगे रहे हम, ठीक है। तो जो हमारी सीरीज चल रही थी, तो आज के क्लास में transformation ratio या तो transformer ratio कहा जाता है, जैसे टर्न्स रेशो, voltage रेशो जो भी है, वो पूरे के पूरे ट्रांसफॉर्मेशन जो अनुपात होता है उसका, उसके ऊपर जो Numerical बनते हैं तो किस तरह से Numerical बन सकते हैं और उसको आपको किस तरह से टैकल करना है, ये सब हम आज के क्लास में देखने वाले हैं। और अगर आपको फ्री का टेस्ट देना है, फ्री का क्विज देना है डेली का, तो आपको क्या कर लेना है, ये ऐप डाउनलोड कर लेना है। ऐप में जाएंगे तो आपको डेली इलेक्ट्रिशियन का क्विज मिलता है, वो भी फ्री में, तो उसको आप अटेंड कर सकते हो। और जो क्लास में हम पढ़ाते हैं अभी, जो लिखते हैं बोर्ड पे, उसका भी पीडीएफ यानी कि जो क्वेश्चन है उसके सोल्यूशन का भी लिंक क्या कर दिया हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और बाकी की वीडियो अगर आपको देखना है पूरी की पूरी प्लेलिस्ट, तो उसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, यानी कि हो सके वहां तक आपको आसान करने की हमने कोशिश की। अगर आपको इलेक्ट्रिकल फुल्ली, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो हमने एक कोर्स बनाया इलेक्ट्रिशियन का, जो थ्योरी का कोर्स है, टोटली फुल डिटेल कोर्स है, यानी कि बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, बेसिक से लेकर से बेसिक से एडवांस लेवल तक का कोर्स है, जो इलेक्ट्रिशियन का मास्टर कोर्स है, यानी कि ऑल इंडिया जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होती है, अगर उसका टेक्निकल का एग्जाम है तो उसके लिए बिल्कुल बेहतर तैयारी करने के लिए बिल्कुल बेहतर एक कोर्स है, जिसका नाम है विद्युत ब्रह्मास्त्र। इसके बारे में अगर ज़्यादा जानना है तो ऐप ऐप डाउनलोड करके उसका इंट्रोडक्शन वीडियो आप देख सकते हो, ताकि आपको पता चले कि इस कोर्स में और क्या क्या है। तो ठीक है, और अगर आप चैनल पे नए हो तो आपको क्या कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना है, ताकि जब भी हम कभी इस तरह का वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ। तो आज का है transformer के Numerical का दूसरा क्लास है, जिसमें हम कवर करने वाले हैं आज transformation ratio है तो transformer ratio यानी कि उसका अनुपात, इसके ऊपर जो भी Numerical है वो सब देखने वाले। तो Numerical स्टार्ट करने के पहले हर बार की तरह पहले फार्मूला क्या है और किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ये सब हम देख लेते हैं। तो देखिए, टर्न्स रेशो कहेंगे, कभी transformation ratio कहते हैं, कभी voltage रेशो कहते हैं, ठीक है, तो अलग अलग तरीके से कहते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि जो भी रेशो बोले, रेशो यानी अनुपात यानी कि कोई भी दो वैल्यू, तो कोई भी क्या हो सकती है दो वैल्यू, उसका रेशो या तो उसको अनुपात कहा जाता है। मतलब एक वैल्यू डिवाइडेड बाय अगर दूसरी वैल्यू बोल दे तो उसको क्या कहा जाता है, रेशो। तो उसी तरह से transformer भी आपको पता है कि हमारे transformer में दो सेक्शन है, एक primary अलग होता है और सेकेंडरी अलग होता है। अभी primary को लिखते वक्त हम पी भी लिख सकते हैं या तो वन भी लिख सकते हैं, सेकेंडरी को लिखते वक्त हम एस भी लिख सकते हैं, टू भी लिख सकते हैं। हम कैसे भी इसको डिनोट कर सकते हैं, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए यानी कि समझने के लिए। जिस जिस तरह से भाषा होती है ना, सिर्फ हमारी फीलिंग आप तक पहुंचे, आपकी फीलिंग हमारे तक आए, उसी तरह से नोटेशन होता है। आप कैसे भी दे सकते हो और हर बुक में आपको अलग-अलग तरीके से देख के दिखे, मतलब देख के रहेगा, ठीक है। तो देखिए टर्न्स रेशियो भी कभी वर्ड आपको दिख सकता है, तो आपको ध्यान में रखना है, कंफ्यूज नहीं होना, तो ध्यान में रखना है। यहाँ पे सिर्फ चेंजेस क्या है, चेंजेस इतना है कि करंट हमारे पास जितने भी कंपोनेंट है, जितने भी कंपोनेंट नहीं कहेंगे, जितने भी पैरामीटर्स है, सब में सिर्फ करंट क्या होता है, सबके उल्टा होता है, सबके क्या होता है, उल्टा होता है। अगर आप अनुपात देखते हो यहाँ पे एन टू, एन मतलब नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, वी यानी कि वोल्टेज होता है, ई यानी कि ईएमएफ इंड्यूस होता है, टू यानी कि सेकेंडरी का और वन यानी कि क्या होता है, primary का। उसी तरह से यस यानी कि सेकेंडरी और पी यानी कि क्या होता है, primary. कैसे भी डिनोट कर सकते हैं, मतलब दोनों में से किसी एक को ध्यान में रखना है तो अभी हम बोलेंगे कि ऊपर वाला ही ध्यान में रखो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, मतलब कोई भी आपका प्रॉब्लम नहीं रुकने वाला है, ठीक है। इससे थेरेटिकल भी क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी transformer रेशियो के ऊपर, तो हमेशा ध्यान में रखना है कि ऊपर टू वाली टर्म रहेंगी और नीचे में क्या रहेंगी, हमारी वन वाली टर्म रहेंगी। बट किसके लिए, अगर आप उसमें नंबर ऑफ टर्न्स देखते हो यानी कि एन, एन है तो ऊपर में एन टू रहेगा, वी है तो ऊपर में वी टू रहेगा, ई है तो ऊपर में ई टू रहेगा। लेकिन numerical सॉल्व करते करते अगर आपको कंफ्यूज, कंफ्यूजन हो जाए कि टू ऊपर था कि वन नीचे था, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आप उल्टा भी लिखेंगे तभी भी आपका आंसर बिल्कुल सही तरीके से आएगा। जैसे हम numerical बताएंगे ना, तब इसको और एक बार हम याद करा देते कि उल्टा भी लिखेंगे तभी भी आपके आंसर के ऊपर कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्यों तो आंसर सेम ही आने वाला है। तो देखिए सिर्फ करंट क्या होता है कि करंट हमेशा उल्टा होता है, यानी कि वन बाय टू। अगर करंट वन बाय टू लिखते हो तो यहाँ पे क्या लिखना है, टू बाय वन लिखना है बाकी सबको। अगर करंट को हम ऐसे लिख देते हैं I two upon I one अगर लिख देते हैं तो सबको क्या लिखना पड़ेगा, E two, sorry E one upon E two लिखना पड़ेगा। मतलब ये करंट के क्या लिखना होता है, उल्टा लिखना होता है, ध्यान में रखना करंट क्या उल्टा है। उसी तरह से primary सेकेंडरी देखेंगे, अगर करंट primary लिखा है, primary बार बाय अगर सेकेंडरी है तो बाकी टर्म्स बाकी पैरामीटर लिखते हो सेकेंडरी बाय primary लिखना है। इतना सिर्फ ध्यान में रखना है कि करंट क्या है उसमें उल्टा है। अभी ये देखते हैं कि क्वेश्चन किस तरह से आता है। क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से आता है, आपको सिर्फ पहचानना होता है कि यहाँ पे अभी टर्न्स रेशियो है तो transformer रेशियो की हमें जरूरत पड़ सकती है, या तो इसका यूज करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। सिर्फ इतना हमें समझना है। तो देखिए ध्यान रखिए क्या हो सकता है, इनमें से जैसे अभी ये इनमें से कोई भी दो टर्म यानी कि दो इसके ऊपर गिवन डाटा देके रहेगा और बराबर मतलब चार चार पैरामीटर हो गए। देखो एक दो तीन और चार हो गए, ठीक है, अलग अलग टर्म है चार, तो चार में से कोई तीन क्या रहेंगे हमें गिवन रहेंगे। अभी जरूरी नहीं यही रिलेशन रहेगा, कभी ये दोनों के बारे में देखे देखे हो सकता है, कभी ये दोनों के बारे में देखे हो सकता है, मतलब किसी भी दो रेशो को हमें उठाना होता है। कभी टर्न्स का रेशो और वोल्टेज का रेशो, कभी वोल्टेज का और इंड्यूस ईएमएफ का, कभी इंड्यूस ईएमएफ का, कभी करंट का, कभी टर्न्स का, कभी करंट का, ऐसे कुछ भी यहाँ पे कॉम्बिनेशन बन सकता है। बट ध्यान में रखना है कि इसमें से हमें चार ही पॉइंट बाहर निकालना होता है, चार ही पॉइंट उठाना होता है, चार में से तीन गिवन होता है और एक हमें सॉल्व करना होता है। बट जनरली क्या होता है कि करंट रेयरली पूछा जाता है, ज्यादातर ये हमारे टर्न्स टर्न्स का रेशो और हमारे ईएमएफ इंड्यूस का रेशो या तो वोल्टेज का रेशो, इनमें ही ज्यादातर numerical फंसते हैं और ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं। तो हम पहला क्वेश्चन देखते हैं, इससे आपको पूरा आइडिया क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन दो लैंग्वेज में, हम दोनों भी पढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखिए, A single phase transformer has 400 primary and 1000 secondary turns। देखो अभी पहचानेंगे कैसे कि आपको जरूरी नहीं कि हर बार आपको टर्न्स रेशो या वर्ड दिखेगा, बिल्कुल नहीं दिखेगा, रेयरली दिखेगा। बट हमें हमें डिसाइड करना होता है कि numerical किस बेस पे, यानी कि कौन सा वाला formula लगा लग सकते हैं। तो बस ध्यान में रखना कि जो हमने अभी फार्मूले में बताए थे इतने पैरामीटर है हमारे पास। अगर आपको कहीं पे भी ऐसे लग रहा है कि इनमें से किसी कौन से भी तीन पैरामीटर अगर गिवन है, अगर ऐसे आपको पता चल जाता है तो लगता है कि इनमें से तीन वैल्यू आपको गिवन है, तो फट से आपका लाइट लगने को होना कि नहीं ये वाला numerical transformer ratio का हो सकता है। उसमें भी देख लेना है कि क्या निकालने को लगाए। अगर फ्लक्स निकालने को लगाएंगे तो भी transformer ratio का कोई जरूरत नहीं पड़ेगा। बट जो पैरामीटर हमने दिखाया वो अगर निकालने तो एक बार आपको सोच लेना है कि क्या ये transformer ratio या तो transformation ratio के ऊपर का क्वेश्चन हो सकता है, ये हमें सोच लेना है, ठीक है। देखो यहाँ पे primary और सेकेंडरी का टर्न्स देखिए, उसके बाद the net cross section area, अभी देखो यहाँ पे एरिया भी देखिए, अगर याद होगा आपको तो इसके पहले के क्लास में एक क्वेश्चन था, उसमें एरिया भी गिवन था, फ्लक्स डेंसिटी भी गिवन था, जब तब हमारा फ्लक्स गिवन नहीं था, फ्लक्स हमारा गिवन नहीं था, तो ईएमएफ इक्वेशन वाला वो numerical था। बट इसमें भी एरिया देखे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, एरिया भी देखे, क्रॉस सेक्शन इतना देखे सेंटीमीटर स्क्वायर में, शायद पिछली बार भी वही था पिछले वाले क्लास में। Primary winding is connected to 50 hertz frequency भी देते हैं। देखिए अभी ऐसे फील हो सकता है हमें कि अरे ये वाला क्वेश्चन तो कोई ईएमएफ इक्वेशन वाला तो नहीं है, ऐसे लग सकता है कि तो गिवन डाटा देखेंगे तो इतना तो बिल्कुल सही है। उसके बाद सप्लाई, यानी कि हमने क्या कर दिया, primary वाइंडिंग लगा दी 500 वोल्ट पे, यानी कि एक वाइंडिंग का देखो यहाँ पे क्या बात पता चली कि शुरुआत में हमें टर्न्स दिए primary और सेकेंडरी दोनों भी दे दिए, यानी कि N one N two given है। इसका मतलब और एक अगर वोल्टेज मिल जाता है या तो करंट मिल जाता है तो, तो हम एक आधा वोल्टेज या तो एक आधा करंट निकाल सकते हैं, आपको सोचना है। तो अभी आगे देखेंगे तो एक वोल्टेज देके देखो primary, primary का वोल्टेज देके और आगे में देखेंगे फाइंड द voltage induce, मतलब अभी बोल दिया है कि अभी वोल्टेज निकालना है तो इतना दिमाग में हमें फट से आ जाने को ना, अरे भाई हमें दो टर्न्स दिए थे, एक वोल्टेज भी देखे तीसरा, और बोला है कि चौथा वाला वोल्टेज निकालो, ये तो बिल्कुल आसान हो गया। उसके लिए हमें क्या कर सकते हैं, transformation ratio का यूज कर सकते हैं। कैसे करना है तो आगे देखेंगे, ठीक है। Induce in secondary winding, secondary winding में जो इंड्यूस हो रहा है ईएमएफ यानी कि ई टू का वैल्यू निकालना है, तो हम देखेंगे। अभी पहले हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। देखिए सिंगल फेज परिणामित्र में 400 प्राथमिक और हजार यानी कि थाउजेंड द्वितीय वर्तन है, वर्तन यानी कि वो टर्न्स है हमारे, मतलब वाइंडिंग कहेंगे, कॉइल कहेंगे उसका, ठीक है, और नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं ना वो। कोर के शुद्ध अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल यानी कि एरिया देखे, कोई दिक्कत नहीं, जो भी देखे। उसके बाद कुंडली का देखो, प्राथमिक कुंडली का वोल्टेज इतने हर्ट्ज पे यानी कि 50 हर्ट्ज पे 500 वोल्ट देखे। आ, उसके बाद आगे में देखेंगे तो द्वितीय कुंडली यानी कि वाइंडिंग का प्रेरित वोल्टेज ज्ञात कीजिए, यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि सेकेंडरी का वोल्टेज ज्ञात कीजिए। तो अभी क्वेश्चन को क्या करेंगे हम, ये सोच लेंगे, जैसे हमने बोला है सोचना कैसे है कि दो टर्न्स देखे और एक वोल्टेज भी देखे और दूसरा वोल्टेज निकालने को बोला है, तो 101% हमें बाकी डाटा की जरूरत नहीं पड़ सकती। अभी कंफ्यूजन क्या हो जाता है, बच्चे डर जाते हैं, एक तो इतना बड़ा क्वेश्चन देख के भी डर जाते हैं, और दूसरा बात कि यहाँ पे देखेंगे तो एरिया भी देखे और क्या देखे, फ्लक्स भी देखे, शायद फ्लक्स नहीं देखे, एरिया देखे, फ्रीक्वेंसी भी देखे, इतना सारा देखे तो हमें कंफ्यूजन हो जाता है, अरे सॉल्व करना है तो क्या करना है। बट कंफ्यूजन होना है, जो हम बताया वो बराबर ध्यान में रखना है कि दो हमारे पास क्या दे दिए, दो टर्न्स दे दिए और एक वोल्टेज दे दिया और दूसरा वोल्टेज निकालने को लगा दिया, तो कितनी आसानी से हो सकता है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे हम गिवन निकाल देंगे, हम अंडरलाइन कर देंगे। देखो ये primary का टर्न है 400, तो यहाँ पे लिख देंगे टर्न यानी कि लिखते हैं हम एन में, primary यानी कि एन वन हो गया हमारा 400, किसी को दिक्कत नहीं है। आगे में 1000 देखिए हमारा सेकेंडरी का टर्न, ठीक है, 1000 ही सेकेंडरी यानी होता है एन टू कितना है 1000 है, 1000 भी लिख दिए। उसके बाद आगे देखेंगे क्रॉस सेक्शन एरिया वगैरह हमें अभी पता चला, पहले हम एक बार कोशिश करके देखेंगे क्या एरिया बिना एरिया से कुछ हो सकता है, होता है तो फिर उसकी जरूरत नहीं है, सिर्फ ये कंफ्यूज करने के लिए डिफिकल्टी लेवल बढ़ा, बढ़ाने के लिए इस तरह का डाटा गिवन दिया जाता है, ठीक है। और अभी देखेंगे यहाँ पे तो primary winding is connected to, primary connect है 500 वोल्ट पे, कहाँ पे कनेक्ट है 500 वोल्ट, यानी कि primary हम बोलेंगे तो primary को हम ई वन लिख देंगे, कितना है 500 वोल्ट है, ठीक है। और आगे देखेंगे find the voltage induce in secondary winding, अभी पूछा है कि फाइंड करना है यानी कि निकालना है, आप हिंदी में भी पढ़िए अगर आपको हिंदी समझता है तो। सेकेंडरी वाइंडिंग का वोल्टेज निकालना है यानी कि ई टू का वोल्टेज निकालना है, तो यहाँ पे आ गया क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ से तो पूरा क्लियर, क्लियर ही हो रहा कि जो हमारे पास transformation ratio है, तो अभी आपको पता है ई वाली टर्म लेना और एन वाली दोनों टर्म लेना है। तो जैसे हमने इसके पहले आपको फार्मूला बताया था कि फार्मूला क्या था, एक मिनट इसको जूम आउट करा देते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। अभी देखिए कहा गया, हाँ, जैसे ये हमारा transformation ratio है और transformation ratio में आप देखेंगे तो इसमें जो टर्म है देखो एन वाली टर्म है और ई वाली टर्म है, तो हमें क्या करना है, ये दोनों को बाहर उठा देना है, ये दोनों को क्या करना है बाहर उठाना है। तो बाहर उठाना है मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा N two divided by N one equals to E two divided by E one. अब शुरुआत में हमने आपको बताया था कि ये उल्टा भी होता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आप ये सॉल्व करने के लिए आप लगे तो ये क्लास होने के बाद एक बार कोशिश करके देखना, आप अगर ऐसे लिखते हो ना N one upon N two equals to E one upon E two, तभी भी आपका आंसर बिल्कुल 101% क्या होगा, सही होगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा। 101% ये हमारा चैलेंज, आप करके देखिए, ये क्लास होने के बाद 100% सॉल्व करके देखिए, तो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना अरे ये उल्टा हो गया तो हमारा आंसर उल्टा हो जाएगा, कुछ भी उल्टा नहीं होगा, आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा। बट कोशिश करना है टू बाय वन, ये ध्यान में रखना है, सिर्फ करंट के लिए वन बाय टू होता है, बट सॉल्व करते वक्त आप उल्टा भी करेंगे तो कोई आपको असर नहीं पड़ने वाला। तो देखिए एन टू का वैल्यू कितना है 1000, फटाफट पुट कर देते, ये का thousand divided by N one का वैल्यू कितना है 400 दिए, 400 पुट कर दिए इक्वल्स टू ई टू का वैल्यू, तो अभी ई टू तो है ही नहीं हमारे पास, ई टू लिख दिए डिवाइडेड बाय ई वन का वैल्यू कितना है 500 दिए, यहाँ पे लिख दिए 500। कुछ नहीं करना, ये डिवाइड है, उधर जाने के बाद क्या होंगे मल्टीप्लाई, यानी कि ये हो गया थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाय कितना हो गया 500 और डिवाइडेड बाय कितना है 400। तो सिंपल तरीके से दो जीरो काट देंगे, ये दो जीरो काट देंगे, ये वैल्यू का है हमारा ई टू का। तो आगे चल के क्या हो जाएगा, ये चा, चार से भी क्या करेंगे, ये थाउजेंड को अगर डिवाइड करते हैं तो ये हो जाता है ढाई सौ आ जाता, कितना आ जाता है ढाई सौ, और ये ढाई सौ अभी बचा क्या हमारे पास ढाई सौ मल्टीप्लाइड बाय पाँच और इक्वल्स टू क्या है हमारा ई टू, यानी कि हम लिख सकते हैं ई टू इक्वल्स टू पाँच, पाँच इंटू फोर, सॉरी ढाई सौ इंटू फोर कितना होता है थाउजेंड, और उसमें ढाई सौ ऐड कर देना, यानी कि पच्चीस इंटू फाइव कितना होता है बारह सौ पाँच, मतलब एक सौ पच्चीस होता है, बट यहाँ पे एक जीरो है तो कितना हो जाएगा बारह सौ पचास वोल्ट हो जाएगा, कितना हो जाएगा बारह सौ पचास। तो इस तरह से आप आसानी से, तो बारह सौ पचास आपको ऑप्शन में ढूंढ लेना है, बारह सौ पचास कहाँ पे सी पे, यानी कि हमारा सी आंसर क्या है बिल्कुल सही। इतना आसान क्वेश्चन आता है, बट क्वेश्चन देखेंगे तो इतना बड़ा क्वेश्चन देख के ना पहले ही डर जाते हैं बच्चे, बट देखो इसका कितना फायदा है कि आप, आप डरे नहीं, आप अगर आप सामने चले गए तो कितना सा आसान तरीके से आप निकाल सकते हैं, बिल्कुल आसान कैलकुलेशन से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड यानी कि तीन हजार तीन सौ पर, यानी कि डिवाइड करके, यानी कि एक primary होगा एक सेकेंडरी है, तो एक सेकेंडरी एक primary, आपको जैसे समझना है वैसे। तो 250 वोल्ट है, 50 हर्ट्ज पे चल रहा है, single phase transformer हो three phase transformer हो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। Design to carry 70 turns volt low voltage winding, यानी कि जो लो वोल्टेज वाली वाइंडिंग है उसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने 70 है, यानी कि 70 है। ऑन द कोर, अभी यहाँ पे ऑन द कोर यहाँ पे क्रॉस सेक्शन एरिया दे दिया, जैसे इसके पहले दिया ना कंफ्यूज करने के लिए 125, तो अभी समझ लो कि इसका हमें जरूरत ही नहीं पड़ने वाला है। क्यों, तो देखिए यहाँ पे दो हमें वोल्टेज देखे, कितना देखे दो वोल्टेज और एक टर्न देखे, अगर आगे बोल दिया कि हमें नंबर ऑफ टर्न निकालना है फिर बाकी डाटा की तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो आगे देखिए इफेक्टिव क्रॉस सेक्शन नहीं गया, what is the number of turn on the high voltage side. तो हमने देखो वही बोला था कि अगर नंबर ऑफ टर्न्स निकालने को बोल दिए तो स्टोरी तो खत्म, बाकी डाटा की हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी। बट यहाँ पे कौन सा निकालना है, हाई वोल्टेज साइड का निकालना है। तो हम और से पढ़ेंगे, पहले हिंदी वाला भी पढ़ लेते हैं। एक तीन हजार तीन सौ अपॉन ढाई सौ वोल्ट का फिफ्टी हर्ट्ज चलने वाला single phase transformer है, जिसको एक सौ पच्चीस प्रभावी क्रॉस सेक्शन एरिया है, उसका एरिया देखिए, क्षेत्रफल अभी कुछ नहीं करना है। सत्तर टर्न से कम वोल्टेज वाली साइड वाइंडिंग को चालू करने के लिए बनाया गया, मतलब ये उसका वैल्यू देखे तो उच्च वोल्टेज वाइंडिंग पर चक्र, चक्र यानी कि हमारे क्या होते हैं टर्न्स होते हैं, कितनी संख्या क्या होगा, यानी कि सेकेंडरी वाइंडिंग, सेकेंडरी नहीं, यहाँ पे देखो primary सेकेंडरी नहीं बोला है, देखो कितना मतलब कितना अच्छे तरीके से यहाँ पे बोला है हाई वोल्टेज वाइंडिंग, मतलब अगर बच्चा कंफ्यूज है ना तो उसको और से कंफ्यूज कर दो, ना ही उसको primary बोलो ना ही सेकेंडरी बोलो, ताकि वो सोचते ही रहे, अपना टाइम खराब कर दे या तो क्वेश्चन को ही छोड़ दे। ठीक है, ये क्वेश्चन बनाने वाले का मोटो होता है कि उसको मजा आता है जब ऐसे क्वेश्चन बनाते। तो यहाँ पे बोल दिया हाई वोल्टेज, तो अभी कंफ्यूजन देखो कैसे हो सकता है। कंफ्यूजन यानी कि आपके मन में ये भी हो सकता है कि यार ये ना primary बोला है ना सेकेंडरी बोला है, तो हम इसको समझेंगे कैसे कि primary कौन सा है सेकेंडरी कौन सा है। तो हमने अभी अभी बोला है आपको कि numerical सॉल्व करते वक्त आप एन वन को एन टू लिखो या तो एन टू को एन वन लिखो, आपको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी यहाँ पे लिख, लिख दिया है three thousand three hundred upon two fifty volt. तो अभी देखिए आपको और बा-, एक बार बता देते कि आपको क्या करना है, क्लास खत्म होने के बाद और एक बार आपको खुद से सॉल्व करके देखना है दूसरे तरीके से। अभी हमने बोल दिया कि ये अगर वोल्टेज देखिए तो ये समझो ई, ई एम एफ इंड्यूस समझ लेते, ये ई टू होगा और ये क्या होगा ई वन होगा, ठीक है। आप बाद में सॉल्व करके देखिए, इसको ई वन लीजिए और इसको क्या करिए ई टू लीजिए। आप कैसे भी करेंगे तभी भी आपका गलत नहीं होगा, ये भी बिल्कुल आपका सही होगा और ये भी क्या होगा सही होगा। बट हम स्टैंडर्ड तरीके से क्या कर देंगे, पहले वाले को टू कंसीडर करेंगे और दूसरे वाले को वन कंसीडर करेंगे, मतलब जो हमारा transformation ratio है उस हिसाब से हम सोचने की कोशिश करते हैं। तो अभी क्या करेंगे हम ई टू को ऊपर वाला ई टू समझेंगे और नीचे वाला क्या समझेंगे ई वन समझेंगे। तो हम गिवन डाटा निकालते। तो देखिए गिवन डाटा कैसे होगा, जो भी हमारा गिवन डाटा है बाहर निकाल देते हैं, गिवन लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। 330 अपॉन टू फिफ्टी लिखा है, यानी कि हम इसको क्या कर देते हैं ई टू कंसीडर करते हैं। आप इसको ई वन करके भी सॉल्व करेंगे तो आपका गलत नहीं होगा। सिर्फ इतना ध्यान में रखना है कि अभी बताएंगे आगे क्या ध्यान में रखना है। तो, तो ये हम इसको ई टू कंसीडर कर लेते तो हमारा हो गया ई टू का वैल्यू हो गया तीन हज़ार तीन सौ, ठीक है, वोल्ट जो भी होगा। और ई वन का वैल्यू हो गया, ई वन का वैल्यू कितना है, ई वन का वैल्यू है ढाई सौ, तो हम यहाँ पे लिख देंगे ढाई सौ, कहा गया ये हो गया तो दो सौ पचास, ढाई सौ यानी कि दो सौ पचास। आगे में अभी ध्यान दीजिए, अभी ये ध्यान देने वाला पॉइंट कौन सा है, तो यहाँ पे बोला है सत्तर टन है यानी कि सेवेंटी टन है। यहाँ पे देखेंगे ना सेवेंटी टन है, लेकिन किसके है, कम वोल्टेज वाले के है। किसके है, कम वोल्टेज। तो यहाँ पे देखेंगे सेवेंटी टन तो है, ना ही primary बोला है ना ही सेकेंडरी बोला है, बट ये बोला है कि लो वोल्टेज वालों के है। तो लो वोल्टेज किसका है भाई, लो वोल्टेज तो अब ई वन का है। अगर आप समझो इसको उल्टा लिख देते, E one upon E two भी लिख देते, तब ये ई टू का होता कम वाला वोल्टेज। यानी कि ये जो सत्तर वैल्यू देखे फिलहाल के लिए हमारी ये वाली वैल्यू होंगी एन वन की, क्यों तो लो वोल्टेज का है। अगर इसको आप इस तरह से लिखते हो तो आपका ये वाला वैल्यू होता था एन टू का, जो सत्तर देखे गिवन। तो आप किसी भी तरीके से करेंगे तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अभी फिलहाल के लिए हमारी लो वोल्टेज वाइंडिंग मतलब कौन सा है, ई वन है। कौन सा है लो वोल्टेज, ई वन क्या है हमारा लो वोल्टेज है। कैसे ये लो वोल्टेज, तो इसके लिए इसको जो टर्न्स है यानी कि एन से डिनोट करते हैं, तो ये एन वन का वैल्यू होगा। किसका वैल्यू होगा, एन वन का वैल्यू होगा। और आगे चल के देखेंगे what is the number of turns, और से नंबर ऑफ टर्न्स निकालना है बट हाई वोल्टेज साइड का। अभी हाई वोल्टेज तो ये है, तो ये क्या हो जाएगा एन टू, तो एन टू इक्वल्स टू क्या हो गया क्वेश्चन मार्क, यानी कि सेकेंडरी वाइंडिंग का हमें नंबर ऑफ टर्न्स निकालना है। इतना क्लियर है। आप हिंदी में भी देखेंगे तो वाइंडिंग पर च-, उच्च वोल्टेज वाले वाइंडिंग पर कितने चक्र रहेंगे, यानी कि कितने वाउंड रहेंगे, यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स कितने रहेंगे। तो ये तो आपका क्लियर हो गया। अभी क्या करना है, पिछली बार की तरह उठा के लेके आओ, ये एन टू लिखना भूल गए, एन टू का वैल्यू कितना देखे, एन, सॉरी एन टू का वैल्यू कितना नहीं देखे नहीं है, निकालना है हमें। एन टू का वैल्यू क्या है, अच्छा एन वन यहाँ पे लो वोल्टेज 70 देखे, ठीक है, हमने क्वेश्चन मार्क लिख दिया है। लो वोल्टेज कितना है, 70 है, तो लो वोल्टेज हमारा क्या हो गया, ये 250 लो वोल्टेज है, तो ये हो गया हमारा नंबर ऑफ टर्न 70 और एन टू का क्या करना है, वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। इस तरह से अगर उल्टा भी होता है बट ध्यान में रखना है कि अगर यहाँ ये पहले जो हमने कंसिडर किया वही हमें बाद में भी कंसिडर करना है। तो आप बोलेंगे सर इधर ई टू लिखे तो फिर ये वाली वैल्यू हम टू को लिख देंगे, बट नहीं, ये मूर्खपना हो जाएगा, क्योंकि तो वहाँ पे क्लियरली लिखा है कि ये वाला नंबर ऑफ टर्न्स किसका है, ये नंबर ऑफ टर्न है लो वोल्टेज वाले वाइंडिंग का। तो कुछ नहीं, बस फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए N two upon N one equals to E two upon E one, N two का वैल्यू कितना है, एन टू का वैल्यू पता ही नहीं है, और डिवाइडेड बाय एन वन का वैल्यू है सत्तर इक्वल्स टू ई टू का वैल्यू कितना है तीन हज़ार तीन सौ है, और डिवाइडेड बाय ई वन का वैल्यू कितना है ढाई सौ है। तो कुछ नहीं करना है, हमें क्या करना है, सिर्फ कैलकुलेशन करना है। ये सत्तर उस तरफ लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई में चले जाएंगे, यानी कि N two equals to three three zero zero multiplied by seventy और डिवाइडेड बाय क्या है ढाई सौ है, डिवाइडेड बाय क्या ढाई सौ। आप अपने तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं, जीरो जीरो काट देंगे हम और ये दोनों का क्या कर देंगे, मल्टीप्लीकेशन कर देंगे। आप अपनी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो, हम अपनी तरीके से बताएंगे जैसे हमें ईजी लगता है उस तरह से करेंगे। ये दोनों का पहले मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं, क्या है multiplication, three three double zero multiplied by क्या कर देना है, पहले सेवन कर देते बाद में हम डिवीजन करते, कैसे भी कर सकते हैं आप, आपको जैसा जैसा ईजी लगता है आप वैसे कर सकते हो, ठीक है। सात से करेंगे जीरो जीरो सात तीन इक्कीस, इक्कीस का एक बचा दो, सात तीन इक्कीस और दो कितना हो गया चौबीस हो गया। तो ये इतना आ गया, चौ कितना आ गया two four one double zero आ गया। और इसको डिवाइड किससे करना है, पच्चीस से डिवाइड करना है। तो ये डायरेक्ट तो डिवीजन होता नहीं, क्योंकि तो दो, दो में वैल्यू डिवीजन नहीं होगा, इसके लिए हमें तीन वैल्यू लगेंगी, ये चार हो गए, तीन वैल्यू लगेंगी और तीन में पच्चीस का डिवीजन करके देखेंगे तो दस बार भी डिवीजन नहीं होता, क्यों तो ढाई सौ चाहिए तो नौ बार डिवीजन हो सकता है। तो नौ बार होगा तो कितना होगा, पच्चीस नौ कितना होगा, ढाई सौ में से पच्चीस ये गया तो दो सौ पच्चीस होता है, मतलब पच्चीस इंटू नौ दो सौ पच्चीस। आप अपने तरीके से कैलकुलेशन करिए, माइनस कर देंगे जो भी बचेगा। तो आंसर भी इतना ध्यान में रखना है कि ऊपर में मतलब नौ आया है तो नौ वाला ऑप्शन में ढूंढ लेना है कि नौ वाला हमारे पास है क्या कहीं पे, हाँ एक ही है। अगर एक ही है तो हमें आगे में सॉल्व करने की जरूरत नहीं, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। नाइन टू फोर आंसर आने को ना, बट एग्जाम अभी कॉम्पिटिटिव है, थ्योरेटिकल एग्जाम नहीं है कि पूरा लिखते बैठेंगे, हमें समय बचाना होता है। तो नाइन वाला एक अगर दो होते तो हम क्या करते और एक स्टेप आगे सॉल्व करते, ठीक है, ऐसे आगे आगे सॉल्व करते जाते। बट जब ऐसे सिचुएशन आ जाती कि फट से मिल गया, बाकी कैलकुलेशन करना बंद कर दो, स्टोरी खत्म, हमारा बी आंसर क्या है बिल्कुल सही है। तो हम बोल सकते हैं कि ये वाला क्या रहेगा हमारा आंसर रहेगा जो भी हमने सॉल्व किया, ठीक है, ए एन एस होता है आंसर का, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, उसके बाद देखो what is the turns ratio. अभी यहाँ पे टर्न्स रेशियो निकालना बोल दिया, डायरेक्ट बोल दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं बोलते तो फिर हमें दिमाग लगाना पड़ता था। यहाँ पे बोला है of a transformer which convert, अभी क्या कन्वर्ट कर रहा हो, पंद्रह सौ वोल्ट को 300 वोल्ट में कन्वर्ट कर रहा है, यानी कि एक वोल्टेज हमारे पास 1500 को कन्वर्ट कर रहा है 300 वोल्ट। तो अभी आप किसी को भी primary बोलो, किसी को भी सेकेंडरी बोलो, नहीं ये primary हो जाएगा, ये सेकेंडरी हो जाएगा। बट हम जनरली क्या करते हैं कि ई टू यानी कि सेकेंडरी को पहले लिखते हैं और primary को बाद में लिखते हैं, यानी कि लिखते वक्त हम लिखते वक्त कैसे भी लिख सकते हैं, उल्टा भी कर सकते हो आप। तो ये समझो कि ये वोल्टेज है तो इसको हम लिख देते हैं ई टू, हमारे अपने तरीके से आप उल्टा भी करेंगे तो गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। और ये हो गया हमारा ई वन। तो अगर हम लिखने की कोशिश करेंगे E two upon E one लिखेंगे और इक्वल्स टू रेशो क्या होता है, N two upon N one होता है। तो ई ई टू का वैल्यू कितना है, ई टू का वैल्यू है पंद्रह सौ, पंद्रह सौ डिवाइडेड बाय कितना है तीस है, और इक्वल्स टू कितना है N two upon N one है। तो ये जीरो जीरो काट देंगे और तीन से यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और ये जीरो बचा था यानी पचास, यानी कि हमारे पास आंसर कितना बचता है पचास बाय वन। तो आपको रेशो देखना है फिफ्टी इंटू वन कहाँ पे दिखता है और हमारा रेशो, या तो कभी गलत उल्टा दिखेगा, उल्टा भी हो सकता है, कभी वन बाय पचास वाला भी ऑप्शन होता है, तो देख लेना है। अरे दो दो ऑप्शन है, तो अभी दो दो ऑप्शन है तो बराबर ध्यान से लिखना है कि हमारा लिखते वक्त बराबर टू बाय वन ही लिखना है। देखो दोनों भी यहाँ पे आंसर है, तो इस टाइम पे हमारा गलत हो सकता है कि वन बाय फिफ्टी लिखना है कि फिफ्टी बाय वन, बट अभी हमने जो बताया क्या करना है, टू वाली वैल्यू ऊपर लिखना है, यानी कि कैसे लिखते हैं टू वाली वैल्यू, पहले वाली वैल्यू टू की और दूसरी वाली वैल्यू वन की, तो इसके हिसाब से हमारा सही वाला आंसर क्या रहेगा फिफ्टी बाय वन। तो फिफ्टी बाय वन कहाँ पे है, सी पे। तो इस टाइम पे आपका कंफ्यूजन हो सकता है, ऐसा अगर क्वेश्चन आया तो तभी तब सिर्फ आपको उल्टा नहीं लिखना है, तब बराबर आपको सीधा लिखना है, टू डिवाइडेड बाय वन कर देना है, तभी आपका आंसर क्या रहेगा, सही रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है उसके बाद a transformer having a primary coil, transformer की primary कॉइल, आप primary कॉइल के टर्न्स देखे, सेकेंडरी कॉइल के भी टर्न्स देखे, वोल्टेज देखिए 12 वोल्ट अक्रॉस द primary, यानी कि primary के आगे का वोल्टेज देखिए हमें, ठीक है। अभी यहाँ पे डायरेक्टली बोला है primary कौन है सेकेंडरी कौन है, तो फिर टेंशन नहीं, नहीं बोला है तो फिर हमें डिसाइड करना होता है कि कौन सा primary लेना है और कौन सा सेकेंडरी लेना है। बट कैसा भी लेंगे तो आपका numerical गलत नहीं होगा, सिर्फ रेशो पूछेंगे तो टू बाई वन लिखना है, इतना ध्यान में रखना है, ठीक है। What is the output voltage हमें निकालना है, हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। एक transformer जिसका एक प्राथमिक कॉइल का टर्न्स है, मतलब primary का टर्न्स है हंड्रेड, और माध्यमिक माध्यमिक एक माध्यमिक कॉइल है जिसका दो हंड्रेड टर्न्स है, माध्यमिक यानी कि उसको सेकेंडरी कहेंगे, जो माध्यमिक हिंदी, हिंदी में माध्यमिक लिखा है बट सेकेंडरी लिखना है, आ, बोला गया है। दो हज़ार है, तो इसमें से बारह वोल्ट किसका है, प्राथमिक यानी कि primary का कितना है, पहले वाले साइड का बारह वोल्ट है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि आउटपुट वोल्टेज कितना होगा। सिंपल सा तरीका है, उसी तरीके से हम सॉल्व करेंगे जैसे अभी तक करते आए। अभी यह भी पता चल गया कि यहाँ पे दो टर्न्स देके एक वोल्टेज देके तो हमें कुछ ना कुछ transformer ratio का ही क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो देखिए गिवन निकाल देंगे, primary कॉइल है, क्लियरली बोला है primary यानी कि वन, या तो आप पी भी लिख सकते हो बट हम वन लिखेंगे। हंड्रेड टर्न्स है यानी कि एन वन का वैल्यू कितना हो गया, एक मिनट यहाँ पे लिखना है, एन वन का वैल्यू कितना हो गया, एन वन का वैल्यू हो गया हंड्रेड टन्स, यानी कि हंड्रेड हो गया, एन वन का वैल्यू हंड्रेड हो गया। उसके बाद सेकेंडरी कॉइल का कितना है, टू हंड्रेड टन्स है, यानी कि सेकेंडरी कॉइल यानी कि एन टू का हो गया टू हंड्रेड वोल्ट। अब यहाँ पे बोला गया है कि ये बारह वोल्ट किसका है, बारह वोल्ट primary का है, primary यानी कि क्या होता है, वन होता है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे वी भी लिख सकते हैं बट ई लिखेंगे, primary का कितना है बारह वोल्ट है। तो हमें यहाँ पे क्या पूछा गया है कि हमें बोला गया है कि व्हाट इज द आउटपुट. अभी जो भी बचा होगा आउटपुट होगा, यानी कि E two equals to question mark, बस फार्मूला लगा दो हमारा, N two upon, N two upon क्या होता है एन वन, उल्टा भी लिखे तो चलता, और एक बार याद करा के देते हैं, ये होगा E two upon E two upon E one, ठीक है। बस वैल्यू पुट कर देंगे, एन टू का वैल्यू कितना है हमारे पास, एन टू का वैल्यू है two hundred divided by N one का वैल्यू कितने है hundred, equals to E two का वैल्यू कितना है, ई टू का वैल्यू है ही नहीं तो यहाँ पे ई टू लिख देंगे, डिवाइडेड बाई एन वन का वैल्यू कितना है बारह, तो यहाँ पे लिख देंगे बारह, ठीक है, बारह लिख देंगे। बस अभी कुछ नहीं सॉल्व करना है, ये डिवाइड है, उधर जाने के बाद क्या होता है मल्टीप्लाई, यानी कि टू हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय बारह और डिवाइडेड बाय कितना है हंड्रेड है, हंड्रेड है कि थाउजेंड है, नहीं ये टू, टू थाउजेंड है, देखो थोड़ा सा करेक्शन है यहाँ पे, सेकेंडरी का जो कॉइल है ना दो सौ नहीं है दो हज़ार है, तो यहाँ पे दो हज़ार कर देते हैं, मतलब टू थाउजेंड, टू थाउजेंड और यहाँ पे भी टू थाउजेंड, ठीक है। अभी क्या करेंगे, कुछ नहीं, ये जीरो जीरो काट देंगे तो इसका भी दो जीरो काट देंगे, क्या बचा है हमारे पास इधर ई टू और ये बीस इंटू बारह यानी बारह, बारह इंटू टू कितना होता है चौबीस, और ये एक जीरो बचा था तो ये जीरो मतलब जीरो दो सौ चालीस वोल्ट हो गया ई का। तो चेक कर लेना है कि दो सौ चालीस वाला ऑप्शन है क्या, तो दो सौ चालीस वाला ऑप्शन है डी पे, यानी कि हमारा आंसर क्या रहेगा डी बिल्कुल सही रहेगा। इस तरह से बिल्कुल आसानी से क्या कर सकते हो आप, सॉल्व कर सकते हो। आगे का क्वेश्चन, उसके बाद the maximum flux density, maximum flux density यानी बी का वैल्यू देखिए, काय का वैल्यू देखिए, बी का वैल्यू, द कोर यहाँ पे वोल्टेज देखे, एक रेशो में देखे वोल्टेज, ठीक है, वोल्टेज कैसे देखे रेशो में, फ्रीक्वेंसी भी देखे। अभी देखो कितना कॉम्प्लिकेशन है, Numerical भी बड़ा है, हमारा दिमाग कहीं पे भी घूम सकता है, बट देखेंगे अच्छे से। Single phase transformer, transformer is 1.2 weber पर, वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये फ्लक्स डेंसिटी बी का वैल्यू है 1.2, ठीक है। और ईएमएफ पर टर्न इज 8 वोल्ट। अभी देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात देखेंगे ना, EMF per turn, then what will be the number of primary and secondary turns. अभी यहाँ पे बोला है कि primary और सेकेंडरी के टर्न्स निकालिए, तो अभी transformer Ratio का फार्मूला नहीं लगाना है, बट कॉन्सेप्ट वही है हमारा। हमारे पास क्या है 250 वोल्ट है और ये है 3000 वोल्ट है, ठीक है। तो अभी जनरली लिखते वक्त क्या करते हैं हम, ये वाला हमारा सेकेंडरी का यानी कि इसको टू लिखेंगे, ये हो गया हमारा ई टू और इसको क्या लिखेंगे ई वन लिखेंगे। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि primary और सेकेंडरी का पूछा है, यानी कि हमें क्या निकालना है N one equals to question mark और N two equals to question mark, यानी कि दोनों की नंबर ऑफ टर्न्स निकालना है। बट यहाँ पे अहम बात कौन सी है, कोई भी फार्मूला लगा के आप निकाल सकते हो, बट ये transformer Ratio यानी कि उसी ये रेशो में है ना, तो एक्चुअली ये रेशो का Numerical नहीं बोल सकते, बट उसी का कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि ईएमएफ पर टर्न, यानी कि इसका अर्थ क्या है, तो देखिए यहाँ पे जो बोला गया है ना यदि ईएमएफ पर टर्न 8 वोल्ट है, इसका मतलब ये कि एक टर्न में मतलब एक बार घुमाएंगे तो इसमें 8 वोल्ट हो रहा है इंड्यूस, कितना हो रहा है, 8 वोल्ट हो रहा। तो चलो बताइए कि primary और सेकेंडरी में कितना टर्न्स है, primary और सेकेंडरी में कितना टर्न्स है। सिंपल सी बात है, एक टर्न में 8 हो रहा। अभी देखो हम कॉन्सेप्ट बता दें आपको, एक टर्न में, एक टर्न में अगर 8 वोल्ट हो रहा तो 10 टर्न्स में बताइए 10 टर्न्स में कितना होगा, 80 वोल्ट हो जाएगा। ह-, 100 टर्न्स में कितना हो जाएगा, 800 वोल्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है। अगर हमें ये पता नहीं है नंबर ऑफ टर्न तो हमें पू-, बोलना पड़ेगा कि यहाँ पे भाई कितना रहेगा, मतलब कितना, आ, आ, ये टर्न्स निकालो तो आपको पता है हमने 8 वोल्ट होता है, एक टर्न में कितना होता है 8 वोल्ट, तो नंबर ऑफ टर्न्स 8 से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा, हमें पता चल जाएगा इतने टर्न है। सेम कॉन्सेप्ट है, सेम टू सेम कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल कॉन्सेप्ट में कोई भी बदलाव नहीं है। अभी क्वेश्चन में भी वही बोला है, क्या बोला है देखिए हम आप यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे बोला है कि 8 वोल्ट पर टर्न बोला है, यानी कि ये ईएमएफ है कि 8 वोल्ट होता है, हर टर्न में 8 वोल्ट होता है। तो हमें अब देखेंगे ना क्वेश्चन में, तो ये समझो ई टू का वैल्यू हमारे पास कितना है, ई टू का वैल्यू है हमारे पास 250, देखेंगे इसमें से हम निकाल देंगे तो ये होगा 250। तो ई टू का वैल्यू अगर 250 लिखते हैं वोल्ट और ई वन का वैल्यू कितना लिखते हैं, कितना है 3000 है, तो ये हो गया समझो 3000। तो हमें निकालना है नंबर ऑफ टर्न्स, जो अभी बताया हमने कि नंबर ऑफ टर्न्स कैसे निकालना है कि एक टर्न्स में 8 हो रहा वोल्ट, तो 10 में कितना होगा, तो उसको 8 से डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ टर्न पता चल जाएंगे। तो हमें कुछ नहीं करना है, अभी नंबर ऑफ टर्न्स निकालना है, यानी कि अगर एन टू निकालना है तो 250 डिवाइडेड बाय क्या कर देना है, नंबर ऑफ टर्न कितने हमारे 8 वोल्ट है, यानी कि 8 वोल्ट होता है ना एक टर्न में, तो 8 से डिवाइड कर देंगे। तो 250 को अगर हम 8 से डिवाइड करेंगे तो 8 तिया कितना होता है 24 होता है लगभग। तो यहाँ पे एक बचेगा, यहाँ पे 10 आएगा माइनस करने के बाद, तो ये एक बार डिवीजन होता है, मतलब लगभग समझो कि एन टू का वैल्यू लगभग 31 आने को होना, 31। तो ऑप्शन में देख लेना पहले कि 31, 31 तो नहीं है, बट 30 30 दो बार है, यानी कि इसका मतलब ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, 100% दोनों में से क्या हो सकता है, एक आंसर हमारा हो सकता है, ठीक है। उसके बाद नहीं, एक आंसर एन टू थर्टी, यहाँ पे भी 30 है, ठीक है, ये मतलब 3 हो सकते हैं, ये अब यहाँ पे भी, यहाँ पे भी 30 है, तो चारों जगह पे, यानी कि इसका मतलब कि हमें और से आगे सॉल्व करना पड़ेगा तब तक हमें आंसर नहीं मिला। जब भी ऐसे होता है ना तब ज़्यादा कैलकुलेशन करना होता है। अगर इसमें से समझो एक ही जगह 30 होता है ना तो आंसर मार दिए होते, स्टोरी खत्म हो जाती है, बट चारों में 30 30 देखे, यानी कि 31 के आसपास है, एक दो आगे पीछे होता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कैलकुलेशन करके देखेंगे तो नियरली इक्वल्स टू टर्न्स निकालते वक्त नियरली इक्वल्स टू निकालना पड़ता है, ठीक है। आगे में अभी ये एक साइड हो गई, अभी दूसरी साइड से तो कोई हाथ में आया नहीं, अभी दूसरी वाली साइड निकाल के देखते हैं। कभी-कभी ये वाला सॉल्व करके हो जाता है, दूसरा नहीं करना पड़ता है, बट ये कहीं हाथ कुछ नहीं लगा, अभी दूसरा करके देखेंगे। यहाँ पे भी क्या कर देंगे, एन वन निकालना है तो क्या कर देंगे हम थ्री थाउजेंड, क्या कर देंगे थ्री थाउजेंड डिवाइडेड बाय आठ कर देंगे। आठ से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड डिवाइडेड बाय क्या एट। तो अभी आठ से डिवाइड करेंगे, तीन में तो नहीं जाता है तो दोनों में करेंगे तो कितना होता है आठ या चौबीस होता है। तो ये तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे चौबीस आता है, माइनस अभी जीरो में से चार नहीं जाता, दस में से चार के यहाँ पे छः बचेंगे, एक वापस कर देंगे जीरो। तो अभी छः में से भी डिवीजन नहीं होता है तो एक जीरो नीचे उतार देंगे तो आठ चौ बत्तीस, आठ पच्चीस चालीस, आठ छक्कम मतलब सात ही आठ छप्पन, मतलब सात बार डिवीजन होता है, ठीक है, फिफ्टी सिक्स होता है। एट इंटू सेवन कितना होता है फिफ्टी सिक्स, सात बार डिवीजन हुआ। यहाँ पे कितना बचा चार बचा। तो अभी देखो थ्री सेवन है, आगे कुछ ना कुछ होगा और थ्री सेवन वाला आंसर है क्या देख लेते हैं। पहले यहाँ पे क्या बचा है, वन वापस कर देंगे जीरो और एक जीरो वापस ले लेंगे। एक काम करते हैं ना, सॉल्व ही हो रहा है, आठ एट इंटू फाइव फाइव पाँच बार डिवीजन होता है, चालीस आ जाता है, यानी कि बराबर हमारा पूरा डिवीजन होता है। तो हम बोल सकते हैं कि एन वन का वैल्यू कितना है हमारे पास थ्री सेवन फाइव है। तो थ्री सेवन फाइव कहाँ पे ढूंढ लेना है, थ्री सेवन फाइव जहाँ पे होगा वो हमारा आंसर है। तो थ्री सेवन फाइव देखेंगे ना, सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह है। तो हमने अगर ये वाली साइड सॉल्व कर दिए होते ना, ये वाली साइड सॉल्व कर दिए होते तो हमें कहा गया ये वाला साइड सॉल्व कर दिए होते तो आसानी से क्या कर सकते थे हम सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। बस यहाँ से रेशो लेते वक्त क्या कर दिए हमने, इसको उल्टा कर दिए। अभी उल्टा कर दिए तो उसके कारण आंसर भी क्या हो गया हमारा उल्टा आ गया, टू की जगह वन और वन की जगह क्या आ गया टू, बट कोई दिक्कत नहीं है। थ्री सेवेंटी फाइव क्या है हमारा primary का हमने निकाला, बट ऑप्शन में सेकेंडरी का है तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको लेते वक्त अभी कैलकुलेशन करते वक्त आपको क्या करना है, इसको लेना है हमारा ई वन और इसको लेना है हमारा ई टू, क्यों तो यहाँ पे सेकेंडरी और प्राइमरी निकालना है, ऐसे कुछ बोला नहीं है वैसे, ठीक है, बट उल्टा हो गया तो भी, भी कोई दिक्कत नहीं, हमारा आंसर परफेक्टली निकल जाता है। तो दोनों भी हमने निकाल दिया। तो इसको क्या कर देना है, इसको आपको ये एन ई वन करके कंसिडर कर लेना है। पेपर में टेंशन नहीं है लेना है आपको, कुछ भी आप उल्टा तिल्टा भी कर देना, कुछ भी गलत नहीं होगा, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया एन टू हो गया और ये क्या हो गया हमारा एन वन हो गया, ठीक है। आंसर आया करके हमने थोड़ा सा चेंज कर दिया, चेंजेस कर दिया उसमें, ठीक है। तो हमारा इसका आंसर क्या रहेगा, इसका डी वाला आंसर रहेगा। तो इस तरह से क्या कर देते हैं हम इस क्लास को यहाँ पे खत्म कर देते हैं। इस तरह के transformer ratio के क्वेश्चन आते हैं तो आपको क्या कर लेना है, और भी क्वेश्चन सॉल्व करके देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्लास को रोक देते हैं और बाकी का इसके बाद वाले क्लास में कंटिन्यू करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपको क्या कर देना है, इस वीडियो को एक लाइक कर देना है, आपके जरूरतमंद दोस्तों के साथ शेयर कर देना है और आपके मन में कोई सुझाव है या तो आपका कोई कमेंट है तो आपको कमेंट में कर देना है, मतलब कोई सुझाव है तो आपको कमेंट कर देना है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। और इसके बाद का नेक्स्ट लेक्चर देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक के लिए ब्रेक लेते हैं, धन्यवाद।